दोस्तों, लास्ट वीडियो में हमने देखा था बेसिक इंट्रोडक्शन ऑफ AutoCAD. अभी इस वीडियो में हम देखेंगे how to change the workspace in AutoCAD. New drawing draw करने के लिए या तो गेट स्टार्टेड पे क्लिक करें या AutoCAD के सिंबल पे क्लिक करके न्यू ड्राइंग ओपन कर सकते हैं। न्यू ड्राइंग पे क्लिक करने के बाद टेम्पलेट दिखाई देते हैं, उसमें से किसी भी टेम्पलेट पे क्लिक करके आप ड्राइंग ओपन कर सकते हैं। आपकी बनाई हुई कोई भी ड्राइंग आप ओपन पे क्लिक करके ओपन कर सकते हैं। ड्राइंग निकालने के बाद आप कंट्रोल प्लस यस दबा के सेव कर सकते हो या AutoCAD के आइकॉन पे क्लिक करके सेव कर सकते हो या क्विक एक्सेस टूल बार में सेव कर सकते हो। Workspace चेंज करने के लिए इस डाउन एरो पे क्लिक करके जिस workspace में आपको काम करना है वो सिलेक्ट करेंगे, जैसे drafting and annotation, 3D modelling, 3D basic. 3D modelling पे क्लिक करने के बाद workspace चेंज हो जाएगा। यहाँ से भी workspace स्विचिंग या चेंज कर सकते हो। 2D drawing के लिए Drafting एंड Annotation पे क्लिक करना पड़ेगा और 3D drawing के लिए 3D basic या 3D Modeling पे क्लिक करना पड़ेगा। अभी हम Drafting एंड Annotation में चलते हैं। यहाँ पे 2D का workspace ओपन हो गया है। एप्लीकेशन मेनू पे आप कोई भी कमांड सर्च कर सकते हैं। जो कमांड आपको नहीं मिल रही वह कमांड यहाँ पे टाइप करके आप सर्च कर सकते हैं। जैसे सर्कल, यहाँ पर मैंने टाइप किया तो सर्कल कमांड कहाँ पे है यहाँ पे हमें दिखाई देगा। जैसे सर्कल कमांड ड्रॉ में सर्कल फ्लाईआउट और उसमें सेंटर और रेडियस, इस प्रकार हम किसी भी कमांड को सर्च कर सकते हैं।